नमस्कार दोस्तों, Dekho Sikho Study में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों देखिए, इस वीडियो में मैं एक एक चीज आपको बताने वाला हूं कि रेलवे ग्रुप डी में इस बार बहुत ही कम नंबर पर जो है आपका सिलेक्शन होने वाला है। तो यहाँ पर कौन कौन चीज़ें मायने रखेंगी, कुछ syllabus में आपके चेंजेस हुए हैं, बहुत सारे लोगों को यहाँ पर कंफ्यूजन है कि syllabus क्या है, कहाँ से कितने क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं। तो उन पर दोस्तों सबसे पहले आ जाते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो है रीजनिंग के यहाँ पर क्वेश्चन 30 मिलेंगे दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, सबसे ज़्यादा जो वेटेज है इस पेपर में रेलवे ग्रुप डी में, अगर आपने syllabus नहीं देखा तो देख लीजिए, क्योंकि पहले से बहुत कुछ यहाँ पर बदल चुका है। तो रीजनिंग दोस्तों 30 क्वेश्चन आएंगे। जी हाँ दोस्तों, 30 क्वेश्चन, जबकि सबसे ज़्यादा रीजनिंग से आपसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। 30 में 30 आप चाहें तो कर सकते हैं, 28 तक तो कर ही सकते हैं। मैथ में बात करें दोस्तों तो मैथ से सेकंड वाला है, मैथ और साइंस दोनों बराबर रहेंगे, जो कि आपके 25-25 रहेंगे या 25-25 नंबर के कह सकते हैं। 30 जो है आपके रीजनिंग के क्वेश्चन रहेंगे, मैथ के दोस्तों 25 क्वेश्चन और साइंस के 25 क्वेश्चन। और दोस्तों यहाँ पर मेन बात करें, यहाँ पर जो जी ए से यानी कि आपको करंट अफेयर में बहुत सारा कंफ्यूजन हो रहा था, तो करंट अफेयर के और जो है जीके के क्वेश्चंस को अगर मिला दिया जाए, जनरल अवेयरनेस की बात करेंगे तो देखिए करंट अफेयर भी पूछेगा तो कैसे पूछेगा, जो कि स्टैटिक जीके से मिला हुआ हो, ठीक है, वैसे करके करंट अफेयर को आप तैयार कर लीजिए, या फिर जो कुछ रिलेट करते हो या फिर जो नया हुआ हो वो सब चीज़ों पर ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पर 20 में से 10 नंबर यहाँ पर लाए जा सकते हैं, 25 में से 25 क्वेश्चन जो है साइंस से लाए जा सकते हैं, नहीं नहीं तो कम से कम 20 तो लाए ही जा सकते हैं। मैथ में बात करें दोस्तों तो 25 में 25 यहाँ भी लाए जा सकते हैं, नहीं तो यहाँ पर भी 20 लाए जा सकते हैं। और रीजनिंग में 28 से 25 यहाँ भी मान लेते हैं, तो लगभग दोस्तों आपके सिलेक्शन जो होने की संभावना ये 40 हो जाएगा। और यहाँ पर इन दोनों को मिला जाए 35 हो जाएगा, 35 दुना के 70 के आसपास अगर आप पा जाते हैं दोस्तों तो आप सेफ साइड रहेंगे, क्योंकि एक बार और रेलवे ग्रुप डी की परीक्षा हो चुकी है और बहुत सारे लोग सेलेक्ट हो चुके हैं। तो 70 अगर आप क्वेश्चन करके आते हैं सही सही दोस्तों, निगेटिव नहीं करते हैं, तो किसी भी बोर्ड से आप हो, जो है अलग अलग किसी भी जोन से आप हो, तो आप सेलेक्ट हो जाएंगे और मन चाहे आपको पोस्ट भी मिल जाएगा। 70 में आपका नॉर्मलाइजेशन के बाद ये काफ़ी बढ़ने वाला है, 90 80 तक भी जा सकता है, 85 तक, या आपका जो पंचानवे तक भी जा सकता है, जैसा नॉर्मलाइजेशन हो, लेकिन इतना तो लगभग मैं आपको करके ही आना है, ठीक है। साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जोन पे भी डिपेंड करेगा किस जोन में कितने पोस्ट हैं, कितने बच्चों ने भरा है, साथ ही साथ पेपर कैसा आता है इस पे भी डिपेंड करेगा। आशा करते हैं दोस्तों हमारा प्रयास, हमारा वीडियो पसंद आएगा। वीडियो को अधिक से अधिक लाइक शेयर कीजिए। हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का फिर से बहुत बहुत धन्यवाद।